Welcome to all my dear student, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते हैं फ्रेंड्स आज के इस क्लास में। अगर फ्रेंड्स आप सभी भी mp police परीक्षा 2023 की एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे तो ये वीडियो दोस्तों आप सभी के लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स हम लोग बात करेंगे आज मध्य प्रदेश में कौन क्या है। दोस्तों मध्य प्रदेश में जो भी दोस्तों पहली बार बने हैं उनसे संबंधित हम लोग प्रश्नों को देखने वाले हैं, जो कि आप सभी के दोस्तों 100% एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत कीजिएगा। दोस्तों एक क्वेश्चन आप सभी के सिलेक्शन की ओर लेकर जाएगा। तो स्टार्ट करते आज की क्लास को। फर्स्ट क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री निम्नलिखित में से कौन थे? फर्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री निम्नलिखित में से कौन थे? राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, पंडित रविशंकर शुक्ल जी हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर बी। अगले प्रश्न को बात करते हैं, प्रश्न नंबर टू। प्रश्न नंबर टू का है कि मध्य प्रदेश के प्रथम राज्यपाल कौन थे? मध्य प्रदेश के प्रथम राज्यपाल की बात करें तो ये हो जाते हैं डॉक्टर पट्टाभी सीतारमैया जी हो जाते हैं। Option number C is right answer हो जाएगा। यहाँ से फ्रेंड्स आपसे बहुत सारे एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे, तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगला प्रश्न है आपसे का थ्री नंबर। थ्री नंबर प्रश्न कर रहा है कि मध्य प्रदेश के प्रथम न्यायाधीश निम्नलिखित में से कौन थे? मध्य प्रदेश के प्रथम न्यायाधीश निम्नलिखित में से कौन थे? राइट आंसर हो जाएगा थ्री का ऑप्शन नंबर बी मो, मोहम्मद हिदायतुल्लाह तुल्लाह हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर आप सभी का बी इज राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स प्रश्न नंबर फोर, मध्य प्रदेश के प्रथम महिला मुख्यमंत्री निम्नलिखित में से कौन थी? दोस्तों ये ऐसा टॉपिक से टॉपिक से जहां से आपसी के एग्जाम में हंड्रेड परसेंट एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है ना। आपसे अगर mp police के एग्जाम की तैयारी करें तो इस वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत कीजिएगा, एकदम शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ से बहुत सारे प्रश्न आपसे के एग्जाम में पूछे जाएंगे। फोर नंबर प्रश्न कर रहा है कि मध्य प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री निम्नलिखित में से कौन थी? तो मुख्यमंत्री की बात करें तो राइट आंसर हो जाएंगी सुश्री सरला अग्रवाल जी हो जाएंगी। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगले प्रश्न पर बात करते हैं, प्रश्न नंबर फाइव।
प्रश्न नंबर फाइव कह रहा है कि मध्य प्रदेश की प्रथम महिला राज्यपाल निम्नलिखित में से कौन थी? मध्य प्रदेश की प्रथम महिला राज्यपाल निम्नलिखित में से कौन थी? फाइव का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर दोस्तों सी हो जाएगा और सुश्री सरला ग्रेवाल जी हो जाएंगी ऑप्शन नंबर सी, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। आ, एक प्रश्न हमसे गलत हो गया फ्रेंड्स, सॉरी उसके लिए। जो फोर्थ नंबर प्रश्न कर रहा है कि कि मध्य प्रदेश की प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश निम्नलिखित सॉरी मुख्यमंत्री निम्नलिखित में से कौन थी? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी सुश्री उमा भारती होना चाहिए, न कि ये ऑप्शन नंबर सी। तो उसके लिए सॉरी फ्रेंड्स, आप सभी का option number D is right answer हो जाएगा। थोड़ा सा ध्यान दे लीजिएगा इस क्वेश्चन पर। अगले प्रश्न पर बात करते हैं, प्रश्न नंबर सिक्स। प्रश्न नंबर सिक्स कह रहा है कि मध्य प्रदेश के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? कह रहा है कि मध्य प्रदेश के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सिक्स का option number C Kunjilal Dubey. Option number C आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, कुंजीलाल दुबे। अगले प्रश्न पर बात करते हैं प्रश्न नंबर सेवन। प्रश्न नंबर सेवन कह रहा है कि मध्य प्रदेश की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? सेवन नंबर प्रश्न कह रहा है कि मध्य प्रदेश की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सेवन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, श्रीमती सरोजनी सक्सेना जी हो जाएंगी, जो कि मध्य प्रदेश की पहली महिला न्यायाधीश के रूप में बनी थी, ठीक है ना। अब दोस्तों, अब जो आने वाला प्रश्न है आप सभी के लिए बहुत ही काफ़ी यूजफुल है, तो आप इस वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत कीजिएगा, ठीक है ना। एट नंबर प्रश्न पर बात करते हैं, करें कि मध्य प्रदेश के प्रथम विधानसभा उपाध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? मध्य प्रदेश के प्रथम विधानसभा उपाध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? एट का राइट आंसर हो जाएगा option number A Vishnu Vinayak Sarwate ji हो जाएंगे, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर नौ, मध्य प्रदेश के प्रथम गैर कांग्रेस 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 होना चाहिए, कांग्रेस मुख्यमंत्री निम्नलिखित में से कौन थे? तो गैर की बात करें, गैर कांग्रेस की बात किया जा रहा है, तो नाइन का राइट आंसर हो जाएगा option number B Kailash Joshi हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा।
अगले प्रश्न पर बात करते हैं, प्रश्न नंबर दस। प्रश्न नंबर दस कह रहा है कि मध्य प्रदेश के प्रथम पुलिस महानिरीक्षण निरीक्षक कौन थे? कह रहे कि मध्य प्रदेश के प्रथम पुलिस महानिरीक्षक कौन थे? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दस का option number C B G Ghate हो जाएंगे, B G Ghate. Option number C आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। और फ्रेंड्स यकीन मानिएगा ये सारे प्रश्न सिलेक्टेड आप सभी के लिए लिए गए हैं, जो कि 2023 mp police exam में यहाँ से भर भर के प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है ना। तो जिसको सिलेक्शन लेना हो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखे वो, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ से बहुत सारे नंबर आप सभी के कंफर्म होने वाले एग्जाम के लिए। ग्यारह नंबर प्रश्न की बात करें तो कह रहे हैं कि मध्य प्रदेश के प्रथम पुलिस महानिदेशक निम्नलिखित में से कौन थे? मध्य प्रदेश के प्रथम पुलिस महानिदेशक निम्नलिखित में से कौन थे? ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा V P Dubey, option number C आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को बात करते हैं, प्रश्न नंबर बारह। बारह नंबर प्रश्न कर रहा है कि मध्य प्रदेश के प्रथम महिला मुख्य सचिव कौन थी? मध्य प्रदेश की प्रथम महिला मुख्य सचिव की बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है निर्मला बुच हो जाती है, जो कि मध्य प्रदेश की प्रथम महिला मुख्य सचिव के रूप में चुनी गई थी, ठीक है ना। अगले प्रश्न पर बात करते हैं। फ्रेंड्स अगर आप सभी का इस वीडियो का अगर पीडीएफ भी पीडीएफ भी चाहिए तो आप सभी को मैं वीडियो में बताऊंगा कि आप सभी इसका पीडीएफ कहां से जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है ना। तो वीडियो में बने रहेगा। तेरह नंबर प्रश्न की बात करें तो कह रहे कि मध्य प्रदेश की प्रथम महिला अधिवक्ता निम्नलिखित में से कौन थी? मध्य प्रदेश की प्रथम महिला अधिवक्ता निम्नलिखित में से कौन थी? तेरह का राइट आंसर हो जाएगा option number C Shri M Adhikari. Shri M Adhikari ji हो जाएंगी, जिन्हें कि अधिवक्ता के रूप में चूज किया गया था। अगले प्रश्न पर बात करते हैं, प्रश्न नंबर चौदह कह रहा है कि मध्य प्रदेश के प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? मध्य प्रदेश के प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? चौदह का राइट आंसर हो जाएगा option number B Sheetla Sahay ji हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। अगले प्रश्न पर बात करते हैं, प्रश्न नंबर पंद्रह। पंद्रह नंबर प्रश्न कर है कि मध्य प्रदेश के प्रथम नोबेल शांति पुरस्कार प्राप्त प्राप्त पहला व्यक्ति कौन थे? अब ऐसे प्रश्न न पूछा जाए तो कैसा प्रश्न आपसे के एग्जाम में पूछेगा यार। ये तो सारे क्वेश्चन इंपोर्टेड और सिलेक्टेड हैं, ठीक है ना, जिस पर आप सभी थोड़ा सा गौर कीजिए कि कहाँ से प्रश्न लिया गया है आप सभी के लिए, ठीक है ना। तो कह रहा है कि मध्य प्रदेश के प्रथम नोबेल शांति पुरस्कार प्राप्त करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? राइट आंसर हो जाएगा कैलाश सत्यार्थी था दोस्तों, ठीक है। कौन थे? कैलाश सत्यार्थी थे। और नोबेल पुरस्कार की बात करें दोस्तों, जो कि रविंद्रनाथ टैगोर जी को दिया गया था साहित्य के लिए, मदर टेरेसा जी को नो, नोबेल पुरस्कार शांति के लिए दिया गया था, ठीक है ना। इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा आप सभी। अगले प्रश्न पर बात करते हैं सोलह नंबर, मध्य प्रदेश के प्रथम लोक सेवा आयोग की अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? मध्य प्रदेश के प्रथम लोक सेवा आयोग के की अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? सोलह का राइट आंसर हो जाएगा डी वी रेड्डी हो जाएंगे, option number C D V Reddy. अगला प्रश्न है फ्रेंड्स आप सभी का सत्रह नंबर, मध्य प्रदेश के प्रथम महिला I P S I P I sorry I A S की बात किया जा रहा है, I S की बात किया जा रहा है कि मध्य प्रदेश में पहली जो महिला थी वो I S के रूप में कौन थी, ठीक है ना। तो राइट आंसर हो जाएगा, आप सभी को पता होगा, निर्मला बुच हो जाएगा, option number A Nirmala Buch, ठीक है ना। अब दोस्तों अपने सरोजिनी नायडू की बात करें तो आप सभी जानते हैं किरण बेदी जो कि भारत की पहली महिला आईपीएस है, आईपीएस, ठीक है ना। हाँ, अगले प्रश्न की बात करते हैं, प्रश्न नंबर अठारह। अठारह नंबर प्रश्न कर रहा है कि मध्य प्रदेश की प्रथम महिला आईपीएस, आईपीएस की बात किया जा रहा है, मध्य प्रदेश की पहली महिला आईपीएस कौन थी? तो 18 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा Kumari Asha Gopal, option number B. अगला प्रश्न है उन्नीस नंबर फ्रेंड्स आप सभी का दिया हुआ है कि मध्य प्रदेश के प्रथम राज्य योजना मंडल के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? मध्य प्रदेश के प्रथम राज्य योजना मंडल के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? उन्नीस का राइट आंसर हो जाएगा option number B Prakash Chandra Sethi ji हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। अगले प्रश्न को बात करते हैं, प्रश्न नंबर बीस। बीस नंबर प्रश्न कर रहा है कि मध्य प्रदेश के प्रथम राज्य योजना मंडल के उपाध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? मध्य प्रदेश के प्रथम राज्य योजना मंडल के उपाध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? बीस का राइट आंसर हो जाएगा option number C doctor Dayashankar Nag ji हो जाएंगे, ठीक है ना। दयाशंकर राज, दयाशंकर नाग जी हो जाएंगे। अगला प्रश्न कर रहा है इक्कीस नंबर की, मध्य प्रदेश के प्रथम सूचना आयुक्त निम्नलिखित में से कौन है? मध्य प्रदेश के प्रथम सूचना आयुक्त निम्नलिखित में से कौन है?
इक्कीस का राइट आंसर हो जाएगा T N Srivastava, option number B आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स आप सभी का बाईस नंबर, मध्य प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त कौन है? मध्य प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त की बात करें तो 22 का राइट आंसर हो जाएगा option number B P V Dixit ji हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तेईस नंबर प्रश्न का रेफरेंस कि मध्य प्रदेश के प्रथम विपक्ष नेता निम्नलिखित में से कौन थे? तो विपक्ष के नेता के बारे में बात किया जा रहा है तो ये हो जाते हैं Vishnunath Tamaskar, option number C हो जाएगा, जो कि विपक्ष में थे। अगला प्रश्न है आपसे का ट्वेंटी फोर नंबर प्रश्न, मध्य प्रदेश के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? इसका आंसर दोस्तों आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है कि मध्य प्रदेश के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन है। और आज का वीडियो आप सभी को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा हर एक मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो आप तक सबसे जल्द पहुंचे। और दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्त, फ्रेंड और रिलेटिव में अपने वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ठीक है ना। और कमेंट करके दोस्तों एक से दो सेकेंड लगेगा, आपसे ज़रूर बताइएगा कि आपसे को वीडियो कैसा लगता है और नेक्स्ट टॉपिक दोस्तों किस वीडियो में लाएँ, ठीक है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video. अगर आप सभी अभी तक हमारे चैनल को एनालाइज नहीं किए तो जाकर के प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा, वहां पर आप सभी के लिए mp police का 10 इयर्स का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी वहां पर कराया गया है, आप सभी जाकर के देख सकते हैं। Thanks for watching my video.